रेलवे गेट क्रमांक 120 मनीष नगर रेलवे विभाग द्वारा nagpur महानगर पालिका के अंडरपास से गई सीवेज लाइन पूरी तरह से फूट चुकी है, जिसके कारण स्थानीय परिषद में गंदगी फैल रही है, जिसके चलते दक्षिण पश्चिम विधानसभा शिवसेना शिंदे गुट द्वारा nagpur शहर कक्ष प्रमुख प्रवीण शर्मा की अगुवाई में रेलवे प्रमुख को ज्ञापन सौंपा गया।
मनीष नगर स्थित रेलवे लाइन से गुजर रही सीवेज लाइन से काफी गंदगी बह रही है, जिसके कारण स्थानीय परिसर में बड़ी मात्रा में गंदगी फैल रही है। दुर्गंधित वातावरण के कारण जनजीवन त्रस्त हो चुका है, जिसको ध्यान में लेकर शिवसेना शिंदे गुट दक्षिण पश्चिम विधानसभा द्वारा शहर कक्ष प्रमुख प्रवीण शर्मा की अगुवाई में महानगर पालिका में निवेदन दिया गया, जिसके बाद जवाब के स्वरूप में वो जगह रेलवे प्रशासन के अधिकार क्षेत्र में आती है, ये विदित हुआ, जिसका संज्ञान लेते हुए शिवसेना शिंदे गुट द्वारा रेलवे मंडल कार्यालय में अभियंता विभाग के अधिकारी चिखले को ज्ञापन सौंपा गया। इस समय शिवसेना कार्यकर्ता मौजूद थे। प्रवीण शर्मा ने रेलवे विभाग से अनुमति देने की मांग की है।
रेलवे प्रशासन की ओर इसलिए आए कि मनीष नगर क्षेत्र में जो पंचदीप नगर है, सवत्र नगर पंचदीप नगर के जो बीच का जो एरिया है, तो वह अंडरब्रिज है और अंडरब्रिज के अंदर की पिछले दो साल से गटर की लाइन फूटी हुई है और फूटी हुई लाइन के लिए वहाँ के माजी नगर सेवक ने भी कई बार निवेदन दिया और तब भी वो काम अभी तक के नहीं हुआ। फिर हम लोगों ने पिछले छः महीने से उसको फॉलोअप कर रहे हैं। फॉलोअप करते करते हुए हम लोगों ने माननीय मुख्यमंत्री साहब को भी लेटर लिखा। वहाँ से माननीय मुख्यमंत्री साहब की तरफ से यहाँ फ़ोन आया कार्यालय में। उसके बाद में तत्पश्चात यहाँ के क-, जो खासदार है क-, कृपाल तुमाने साहब, तब हमने उनको भी बताया, उनका भी हमने लेटर लेकर आया। पिछले दो सालों से पूरा गटर का जो गंदा पानी होता है, जो सुबह जो मैला पेट में से निकलता है, वो पूरा मैला जो है, अ, रोड पे आ रहा है। और हम लोगों ने कई बार रेलवे को दिया लेटर लिख करके, लेकिन अभी तक के रेलवे ने ध्यान नहीं दिया करके उनका ध्यान आकर्षित करने के लिए, क्योंकि हम वहाँ के रहवासी है, रहवासी हैं और वो गंदगी होने की वजह से पूरे मच्छर और गंदगी इतनी हो गई जिससे कि बीमारियाँ हो रही है। और अभी बरसात का सीजन चल रहा है, छोटे-छोटे बच्चे अभी स्कूलें चालू हो गई और जाने आने के लिए कोई मार्ग ही नहीं है। तो वह सब विषय को लेकर के आज हम लोगों यहाँ पे चिखले साहब के पास में आए, काफ़ी आशा लेकर के आए कि भाई ये काम nagpur महानगर पालिका के पास में जब हम लोग गए तो nagpur महानगर पालिका का काम कहना पड़ा कि वह रेलवे प्रशासन हमें परमिशन नहीं दे रहा है। तो रेलवे प्रशासन की ओर फिर हम लोग आए तो रेलवे प्रशासन की ओर भी अभी कम से कम पाँच महीने हो गए, फिर भी अभी तक कि उन्होंने परमिशन नहीं दिया। तो कहीं ना कहीं आम नागरिक, हम वहाँ के रहवासी आम नागरिक हैं, तो कहीं ना कहीं वहाँ शोषण हो रहा है और नहीं सुना जा रहा है। इन्हें एक अड़ आने अड़ जाना, परमिशन नहीं देना, तो ये समझ में नहीं आया। तो कुछ अधिकारियों का कहना पड़ा था कि नहीं बोले यहाँ पे ये लाइन आप लोगों ने डाली कैसे, तो बोला ये तो भाई आपकी रेलवे को पूछना चाहिए ना, अभी तो हमको क्या मालूम, ये तो पुराने ज़माने की है। तो ऐसी कई बातें आई, तो वो पूरा क्लियरेंस करने के लिए आज हम लोगों ने यहाँ पे आए हैं। चिखले सर को आज ये निवेदन हम लोगों ने शिवसेना शिंदेगढ़ की ओर से देंगे और ये जल्द से जल्द निवारण उन्होंने करना चाहिए, उनकी जवाबदारी है। बस यही सब मांगे हम यहाँ पे आज लेकर के आए हुए हैं।
INBCN news के लिए अजित कुंवर के साथ मनीष टेमरे की रिपोर्ट।